Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं काव्या और ये है फ्रेंड्स ब्यूटीफुल एक्सोरा का प्लांट जिसे मैंने रिसेंटली परचेज़ किया था। इसे परचेज़ किया आई थिंक दो तीन महीने हो चुके हैं और इस पर देखिए ये पहला जो है बर्ड मेरे गार्डन में आने के बाद खिले हैं और फ्लावर्स देखिए कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। तो हमारे यहाँ पर लगातार बारिश हो रही है जिसकी वजह से जो प्लांट है वो और भी ब्यूटीफुल दिख रहे हैं और फ्लावर्स भी देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। और ये है मेरा दिन का राजा का प्लांट और इस पर भी देखिए कितने ब्यूटीफुल फ्लावर्स ब्लूम कर रहे हैं और इनकी खुशबू बहुत ही अमेजिंग है। जैसे ही हवा चलती है तो बहुत ही अच्छी खुशबू पूरे गार्डन में जो है महक उठता है गार्डन। और ये है फ्रेंड्स मेरा एक हाइबिस्कस का प्लांट जो कि काफ़ी टाइम बाद जो है इसमें फ्लावरिंग हो रही है। ये हाइब्रिड हाइबिस्कस है और इसके पेटल्स बर्ड्स ने खा लिए थे, बट फिर भी देखिए फ्लावर ब्लूम कर रहा है और अभी बहुत सारी कलियाँ इस पर बन रही है। और ये मेरा फोर ओ क्लॉक का प्लांट है जिस पे देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल पिंक कलर के फ्लावर्स आ रहे हैं। तो मेरे पास पिंक एंड वाइट दो कलर के सीड्स थे जिन्हें मैंने ग्रो किया था, तो देखिए पिंक एंड वाइट दोनों ही ब्लूम कर रहे हैं। और ये है फ्रेंड्स मेरा डबल चांदनी का प्लांट जो कि देखिए फुल ऑन ब्लूम पर है, बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग इस पर हो रही है। तो डबल चांदनी का प्लांट जो है रेनी सीज़न में बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करता है, तो आप ज़रूर इसे अपने गार्डन में ऐड कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Chilli hibiscus के कटिंग हम किस तरह ग्रो कर सकते हैं। तो इन कटिंग्स को लगाए हुए मुझे एग्जैक्टली वन मंथ हो चुका है और इसका रिजल्ट मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कितने कटिंग्स मेरे चले हैं और किस तरह मैंने इन कटिंग्स को लगाया है। तो ज़रूर वीडियो पूरा देखिएगा। Chilli hibiscus के जो फ्लावर्स है बिल्कुल चिली की तरह होते हैं, इसीलिए Chilli hibiscus इसे कहा जाता है। और इसके फ्लावर्स विंटर्स में ब्लूम करते हैं और बहुत हैवी ब्लूमिंग इस पर होती है। तो चलिए मैं आपको पहले दिखाती हूँ कि इनके कटिंग्स हमें किस तरह लगाना है और उसके बाद मैं इसका रिजल्ट भी आपके साथ शेयर करूँगी। सो फ्रेंड्स, ये है कुछ Chilli hibiscus के कटिंग्स। तो ये कटिंग्स मैंने मदर प्लांट से लिया है और मदर प्लांट मेरे ही पास है, मैंने रिसेंटली परचेज़ किया था। तो उस पर सिर्फ दो ही ब्रांचेस थी जिसको मैं चाहती थी कि और बुशी बनाऊँ। अभी मानसून सीज़न बेस्ट होता है कटिंग्स ग्रो करने के लिए और प्लांट को बुशी बनाने के लिए। तो जैसे ही मैं प्रून करूँगी तो इसका मदर प्लांट में और भी ब्रांचेस बनेंगी, जिससे विंटर में बहुत अच्छी उसमें फ्लावरिंग होगी और मेरे पास नए प्लांट्स भी बन जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर छः कटिंग्स लिए हैं और देखिए इसमें कुछ पतली कटिंग्स है और कुछ पेंसिल साइज़ की कटिंग्स है। और इसके लिए सॉइल जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो बिल्कुल वेल ड्रेन्ड है और सॉफ्ट सॉइल मैंने लिया है। तो सॉइल के लिए मैंने लिया है यहाँ पर forty percent garden soil, twenty percent मैंने सैंड लिया है और ट्वेंटी परसेंट मैंने यहाँ पर कोकोपीट लिया है और टेन परसेंट मैंने इसमें थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट ऐड किया है। कटिंग्स मानसून में बहुत अच्छी तरह चल जाती है, बट फिर भी मैं कुछ अलग ट्राई करना चाहती थी, यानी मैंने कटिंग्स जो है नॉर्मली डायरेक्टली ही लगाया है सॉइल में, बट इस बार मैं कुछ अलग तरीके से कटिंग्स ग्रो करना चाहती थी। तो जब भी आप कटिंग्स ग्रो करते हो तो नीचे के लीव्स सारे निकाल दीजिए, जो नोड एरियाज होती है वहाँ के लीव्स आप निकाल कर अब जो है मैं इन जो भी नोड एरियाज है वहाँ पर हल्का सा स्क्रैच कर दूँगी। स्क्रैच करने से जो है रूट फॉर्मेशन थोड़ा जल्दी हो जाता है और हमारी कटिंग्स भी अच्छे से चल जाती है।
तो मैं जितने भी ये कटिंग्स है उनके जो नोड एरियाज है वहाँ पर हल्का सा स्क्रैच कर लूँगी। तो जितने भी कटिंग्स है उन्हें मैं स्क्रैच कर लेती हूँ। सो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी कटिंग्स को अच्छे से स्क्रैच कर लिया है। अब हम यहाँ पर यूज़ करेंगे रूटिंग हार्मोन। तो रूटिंग हार्मोन के लिए मैंने लिया है हनी। अगर आपके पास रूटिंग हार्मोन पाउडर है तो आप उसे यूज़ कर सकते हो, और अगर आपके पास वो नहीं है तो बिल्कुल भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हनी भी एक बहुत ही अच्छा रूटिंग हार्मोन का काम करता है। तो हम जितने भी कटिंग्स मैंने लिया है उन सभी पर जो है हनी लगा दूँगी। अगर आपके पास हनी नहीं है तो आप सिनेमन भी यूज़ कर सकते हो, सिनेमन पाउडर। तो देख सकते हो मैंने सारे कटिंग्स पर हनी लगा दिया है। अब हम इन कटिंग्स को सॉइल में लगा देंगे। तो जब भी आप रूटिंग हार्मोन या हनी या सिनेमन पाउडर यूज़ करते हो तो आप डायरेक्टली जो है कटिंग को सॉइल में मत दबाइएगा, जिससे जो है हमारा जो भी हमने रूटिंग के लिए यूज़ किया है वो सारा डिस्टर्ब हो जाएगा। तो आप अच्छे से पहले होल कर होल्स कर लीजिए सॉइल में, देन आप धीरे से जो है इन कटिंग्स को लगा लीजिए और अच्छे से सॉइल को, आसपास के सॉइल को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारा कटिंग बिल्कुल भी हिले ना। तो इसी तरह मैं सारे कटिंग्स लगा लेती हूँ इस सॉइल में। सो फ्रेंड्स, मैंने सारी कटिंग्स लगा ली है और अब हम वेट करेंगे वन मंथ। वन मंथ के बाद हम देखेंगे इसमें किस तरह के रूट ग्रो होते हैं। तो हमें इसे रखना है किसी शेडी लोकेशन में और रूट जो स्टेम्स हैं उन्हें बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है, वरना आपके कटिंग्स ग्रो नहीं होंगे। तो मिलते हैं हम वन मंथ बाद। सो वन मंथ हो चुका है फ्रेंड्स इन कटिंग्स को ग्रो किए हुए। तो अब हम देखते हैं कि कितने रूट्स जो है इन कटिंग्स में ग्रो हुए हैं और कितने कटिंग्स मेरे चली हैं। तो हम किसी टूल की मदद से इन सारे कटिंग्स को निकाल लेंगे। आप बिल्कुल भी जो है कटिंग्स को उखाड़ेगा नहीं, वरना आपके जितने भी रूट्स अगर ग्रो हुए हैं वो तो टूट सकते हैं। तो हमें देखिए इस तरह ध्यान से कटिंग्स को निकाल लेना है और देखते हैं कि इसमें किस तरह के रूट्स ग्रो हुए हैं। सो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें बहुत अच्छी देखिए रूट्स ग्रोथ हुई है। देखिए, तो ये हमारा जो कटिंग है वो सक्सेसफुली ग्रो हो चुका है। अब ये एक नया प्लांट बनने के लिए रेडी है। तो मैं इसी तरह सारे कटिंग्स निकाल कर आपको दिखाती हूँ। सो फ्रेंड्स, आपने देखा मेरी सारे ही कटिंग्स मैंने जितनी लगाई थी वो सारे ही सक्सेसफुली ग्रो हो चुके हैं। तो इसके दो रीज़न है, एक तो मानसून तो है ही और दूसरा जो मैंने हनी यूज़ किया है उसकी वजह से भी हमारे कटिंग्स ग्रो हो चुके हैं। तो अगर आपके भी कटिंग्स ग्रो नहीं होते हैं तो आप हनी या सिनेमन का यूज़ कर सकते हो, आप एलोवेरा जेल का भी यूज़ कर सकते हो। इन तीनों चीज़ों से आप बहुत ईजीली कटिंग्स को रूटिंग में ला सकते हो। और अब जो है मैं इन सारे कटिंग्स को पॉट में लगा लूँगी और इसके लिए जो सॉइल है, हम जो सभी प्लांट के लिए जो वेल ड्रेन सॉइल लेते हैं बस वही सॉइल हमें लेनी है।
और बस यही था फ्रेंड्स आज का वीडियो, किस तरह हम इन कटिंग्स को ग्रो कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अभी जो है मानसून जाने वाला है फ्रेंड्स, तो अभी भी आप अपने जितने भी प्लांट की कटिंग्स ग्रो करना चाहते हो तो कर सकते हो, आपके कटिंग्स ज़रूर सक्सेसफुली ग्रो हो जाएंगी। तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, हेल्दी रहिए and thanks a lot for watching my videos friends.